दिल्ली आजाद हो चुकी थी और ग्यारा मई से इकतिस मई 1857 तक दिल्ली की करांटी की खबर बिजली की तरह सारे देश में फैल गई पर दूसरे शेहरों के करांटी का री नेता ये निश्चे नहीं कर पाए कि वो अपने यहां तुरंत करांटी शुरू कर दे या 21 मई तक इंतजार करें फिर भी ये लपटें तो करांटी की लपटें थी बगावत की लपटें फैली तो फैलती चली गई बुलंद शेहर चावनी में नौ नंबर पल्टन के सिपाहियों ने एक करांटी के प्रचारक को पकड़ लिया इस प्रचारक को पल्टन के मुख्याले अलिकड़ लाया गया अंग्रेज अफसरों ने उसे फांसी की सजा दी 20 मई 1857 शाम का समय था देशी सिपाहियों के सामने उस प्रचारक को फांसी पर लटका दिया गया ये देखकर देशी सिपाहियों में क्रोध भड़ाक उठा अंग्रेज डर के मारे काप उठे अगर तुम लोग अपनी जाल बचाना चाहते हो तो फांसी अलिकड़ छोड़ दो इटावा के कलक्टर ह्यूम ने पुलिस और जनता के प्रतिनिधियों से मदद मांगी कि क्रांतिकारियों को दबाया जाए पर उसे कोई जवाब नहीं मिला अंत में एटावा में मौजूद अंग्रेज सिपाहियों ने क्रांतिकारियों को दबाने की कोशिश की और लड़ाई छड़ गई अंग्रेज सिपाहियों के साथ मेजिस्ट्रेट मिस्टर डेनियल भी मारे गए बचे हुए अंग्रेज किसी तरह जान बचा कर भागे मिस्टर ह्यूम तो महिलाओं की वेश में भागे अब बगावत की लप्टें बरेली पहुँच गए यहां क्रांती की उचना बना रहे थे नवाब खान बहादुर खान बड़ी होश्यारी से, साफधानी से, चुपचाप 31 मई 1857 की सुभे, ठीक 11 बजे तोप छूटी और 68 नंबर पल्टन ने क्रांती का बिगुल फूँग दिया अंग्रेजी जंडा उतारा गया, हरा जंडा फैराने लगा बरेली की क्रांती में अफसरों सहित अनेक अंग्रेज मारे गए केवल 32 अंग्रेज अपनी जान बचा कर भाग सके खान बहादुर खान पूरे रुहेल खंड के सुविदार बने और बख्त खान प्रधान से न बती खान बहादुर खान ने जनदा के नाम एक एलान जारी किया हिंदुस्तान के रहने वालों आजादी का पाक दिन जिसका बहुत अर्से से इंतजार था आप पहुंचा है मुसल्मानों अगर तुम पुरान की इज़त करते हो हिंदुओं अगर तुम गोमाता की इज़त करते हो तो अब अपने छोटे छोटे ज़गड़ों को भूल जाओ और इस पाक चंग में शामिल हो जाओ एक चंडे के नीचे लड़ो और खून की नदियों से अंग्रेजों का नाम हिंदुस्तान से थो डालो उधर दिल्ली पर बहादुर शाह जफर का शासन हो चुका था उनके बुलावे पर बरेली के बहादुर बख्त खां भारतीय सेना के सेनापती बनने के लिए चल पड़े उनकी सेना के साथ शाजहापुर, बदाईउं और मुरादाबाद से आई देशी पल्टने, तोपें और खजाना था तीन जून को आजम गड़ में सत्रा नंबर की पल्टन ने क्रांती शुरू कर दी लेकिन उन्होंने अंग्रेजों को मारा नहीं, बलकि उनके वहाँ से चले जाने का बंदोबस्त करके इमारतों, खजानों और गोला बारूत पर कबजा कर लिया चार जून 1857 को ये चिनगारी बनारस पहुँची अंग्रेज अफसरों ने तै किया कि देशी सिपाहियों से उनके हथियार रखवा लिये जाएं उन्हें परेट ग्राउंड बुलाया गया अंग्रेज अफसरों ने जैसे ही देशी सिपाहियों को हथियार रखने का आदेश दिया कि इन सिपाहियों ने अंग्रेजों पर हमला बोल दिया अंग्रेजों ने सिप पल्टन को मुकाबले के लिए आगे किया लेकिन मुकाबला तो दूर वो अपने भाईयों से गले मिलने लगे जब मुकाबला ही नहीं तो लड़ाई कैसी अंग्रेजों को शान्ती पूर्वक बनारस से जाने दिया गया इलाहबाद तो पास ही था ये लप्टें वहां भी पहुँच गई इलाहबाद के किले में गोला बारूद और हथियारों का बहुत बड़ा भंडार छे नंबर की देशी पल्टन और मुठी भर अंग्रेज सिपाही थे देशी सिपाही क्रांती के लिए तयार थे पर उन्होंने बड़ी चालाकी से अंग्रेजों को बहकावे में रखा हम तो आपके साथ हैं हुजूर हुजूर हमें दिल्ली भेज दीजिए हम बाक्यों के टुकड़े टुकड़े कर देगे छे जून 1857 के सुभे एक बार फिर अंग्रेज अपनी तसल्ली के लिए देशी सिपाहियों से मिले बरोसा कीजिए हुजूर बरोसा तो कीजिए हुजूर उन्होंने बड़े स्निह से अंग्रेजों को गले लगाया उसी रात जब अंग्रेज खाना खा रहे थे कि अचानक बिगुल की आवास कूँच उठी अंग्रेज खबरा उठी इस वक्त ये बिगुल की आवास केसी बैरकों से सिपाही अपने हथियार लेकर निकल पड़े चारों और भगदर मच गई इलाहबाद में क्रांती शुरू हो चुकी थी बहुत से अंग्रेज मारे गए उनके बंगले जल गए साथ जून 1857 इलाहबाद कोदवाली पर हरा जंडा फैराने लगा शेहर में हरे जंडे का जलूस देखने लायक था जनता में इतना उत्सहा आ गया कि छोटे-छोटे बच्चे भी हरे जंडे का जलूस निकालने लगे क्रांतिकारियों ने कैदियों को जेल से मुक्त कर दिया सरकारी खजाने पर भी उनका अधिकार हो गया रेल और तार व्यवस्था ठप पड़ गई। रेलवे स्टेशन पर क्रांतिकारियों का पहरा था। इलहबाद के स्वाधीन होते ही आसपास के गाउं में भी हरा जंडा फैरा उठा। अंग्रेजों के बनाये जमेदार हटा दिये गए और उनकी जगे पुराने खांदानी जमेदार फिर आ गए। अंग्रेज इतिहासकार मानते हैं कि उस समय इलहबाद में कोई भी ऐसा न था जो उनके खिलाफ न हो गया हो। बच्चे बच्चे में क्रांती की भावना जाग चुकी थी। लेकिन इलहबाद किले पर अभी तक क्रांती कारियों का कबजा न हो सका था। क्योंकि वहां मौजूद कुछ भारतिय सिपाही अंग्रेजों की मदद कर रहे थी। आखिर प्रमुख लोगों ने मिलकर मौलवी लियाकत अली को शासन का कामकाच संभालने के लिए इलहबाद का सूबेदार बनाया। मौलवी लियाकत अली बहुत नेक इंसान थे। सब लोग उनका बहुत आदर करते थे। मौलवी सहब ने खुसरोबा को अपना केंदर बनाया। वो दिल्ली के समराठ बहादुर्शाज जफर को वहां के हालात की खबर भेशते रहे। और इलाहबाद के किलह में मौजूद देशी सिपाहियों को क्रांटी में शामिल होने के लिए पैगाम भेशते रहे। लेकिन इन सिपाहियों ने अंग्रेजों का ही साथ दिया। इस तरह इलाहबाद के किले को छोड़कर सब चके क्रांतिकारियों का अधिकार हो चुका था